काफी दिनों से ये मतलब पूजा होती आ रही है, ठीक है, पति के लिए सब करते हैं, इसीलिए हम लोग भी कर रहे हैं। जो हमारे पहले जो कर रहे थे बुजुर्ग लोग, वो हम भी उसको फॉलो कर रहे हैं, वही कर रहे हैं।
उस को हम फॉलो कर रहे हैं। बहुत अच्छा लगता है ये पूजा करके हम लोग को, परंपरा चल रहा है।
हम्म।
पति के दीर्घायु के कामना से, परिवार के दीर्घायु के कामना से ई व्रत स्त्रीगण लोकनि ई वट सावित्री व्रत करैत छथि। पाकल आम अनिवार्य में जाहि लऽ कऽ चारू कात घुमि कऽ जल चढ़ायल जाइ छै। और धागा
नमस्कार, मैं विक्रम भगत नागवंशी और आप देख रहे हैं Madhubani news. आज वट सावित्री जो पूजा अर्चना है उसको लेकर के बरगद पेड़ के नीचे, आप हमारे पीछे भी देख रहे होंगे कि यहाँ महिलाएं जो हैं बरगद पेड़ के नीचे यहाँ पर आकर के पूजा अर्चना करती हैं। भगवान विष्णु, शिव और नाग नागिन की जो पूजाएं होती है, यहाँ पूजा करके अपने पति के लंबी आयु और संतान के दीर्घायु को लेकर के जो कामनाएं यहाँ पर करते हैं। तो चलिए हम सुनते हैं जो purohit पंडित सुबोध मिश्र ने इस पूजा को लेकर के इसकी क्या विधि विधान है, इसके बारे में जानते हैं। आज वट सावित्री जो पूजा है, महिलाएं आज अपने पति के लंबी उम्र के लिए यह व्रत रखती है। हमारे साथ purohit सुबोध मिश्र जी हैं, इनसे हम जानेंगे। सुबोध जी, बताइए कि जो यह पूजा है इसमें सबसे पहले विधि विधान क्या होता है इसका?
विधान छै जे मैथिलीएमे हम कहै छी, हमर सबके तऽ मुख्य भाषा मैथिलीए अछि, तैँ विधान छै जे ई पाबनि ज्येष्ठ मासके अमावस्याके होइत छै और एहि दिन जतेक सोहागन सोहागिन स्त्री लोकनि सब छथि, स्त्रीगण सब, पहिने किछु कम होइ छलै, ब्राह्मण समुदायमे लोक करै छलै, लेकिन आब सब समुदाय चाहे कोनो जातिके होइत, जतेक सधवा स्त्रीगण छथि ओ सब गोटे ई सावित्री पूजन करै छथि। तऽ ई पूजा ज्येष्ठ मासके अमावस्याके होइत छै और ई पूजा बड़क गाछ लगमे कयल जाइ छै, या गाछ नहि रहल तऽ आङ्गनोमे लोक डाढ़ि रोपि कऽ और ओहिठाम ई पूजा पाठ करै छथि। तऽ स्त्रीगण लोकनि ओहि दिन अनून खाइ छथि, नून नहि खाइ छथि, उपवास करै छथि, व्रत। और सामयिक फल जते प्रकारके भेल, मधुर और फल, औकुरी, धानक लाबा, दूध और पियर सूत इत्यादि सब लऽ कऽ ओहिठाम पूजाके लेल बैसै छथि और ओहिठाम नाग देवताके, सावित्रीके, बड़क गाछके पूजन करै छथि। और पाकल आम अनिवार्यमे जाहि लऽ कऽ चारू कात घुमि कऽ जल चढ़ायल जाइ छै और धागा जे छै से गाछमे लपेट कऽ राखल जाइ छै, लपेटै छथि सात बेर, जे अहिना हमरा दुनू गोटाके बन्धन बनल रहै सब दिन और हम सोहागिन रही। सोहागके कामनासँ अपन पति के दीर्घायु के कामनासँ, परिवार के दीर्घायु के कामनासँ ई व्रत स्त्रीगण लोकनि ई वट सावित्री व्रत करैत छथि।
तो आपने सुना कि पंडित जो purohit सुबोध मिश्र है, इन्होंने कहा है जो किस तरह से जो इसके विधान है, विधि पूर्वक जो पूजा अर्चना करना है और बरगद पेड़ के नीचे, इनके बारे में आपने सुना कि किस तरह से जो महिलाएं, खास करके मिथिलांचल की महिलाएं और पूरे भारत में इस पर्व को मनाया जाता है, तो उन्होंने आपने सुना। अब हम पंडित सुबोध मिश्र से सुनेंगे कि इन्होंने इस जो कथा है या पर्व को लेकर के जो कथाएं हैं वो क्या कथा है और क्यों जो परंपरा, जो हमारी एक परंपरा है, हमारी परंपरा चली आ रही है और महिलाएं अपने पति और अपने बच्चों के लिए, जो संतान के लिए जो दीर्घायु की कामनाएं करती हैं, इसके इसकी क्या कथा है, इसके बारे में पंडित सुबोध मिश्र से विशेष जानकारी लेते हैं। यह जो व्रत है इसकी क्या कुछ कथा है, हम संक्षेप में आपसे जानना चाहेंगे।
ई व्रत जे छै दू प्रकारके कथा प्रचलित छै, दू प्रकारके। एकटा पहिल छै, एकटा ब्राह्मण और ब्राह्मणी रहथि, हुनका सातटा पुत्र छलनि और घरमे जहन ओ भानस करथि तऽ संजोग छलै दूटा बियरि छलै जाहिमे नाग नागिन वास करै छलखिन। तऽ ओ हुनकर ब्राह्मणीके काज छलनि जे भानस बना लेत भात पसा कऽ और माँड़ जे गर्म रहै ओ बियरिमे राखि दै छलखिन, जाहिसँ नाग नागिनके जतेक बच्चा छलै, अंडा छलै, ओ न विनष्ट भऽ जाइ छलै। नाग नागिन दुनू एवं प्रकारे करैत करैतमे दुनू गोटे क्रोधित भऽ गेलथि और अपना आपके नियम कऽ लेलथि जे जहिना हम निसन्तान छी ओहिना हम एहि ब्राह्मण और ब्राह्मणीके निसन्तान कऽ देबनि। और बियरिमे सँ निकलि कऽ गामक कातमे एकटा बड़क गाछ छलै, जे गाछ लगमे निवास करऽ लगलथि। एवं प्रकारे ई ब्राह्मण के पुत्र के ज्येष्ठ के विवाह कयलनि। ओ जहन विवाह कर कऽ अबै छलै, ज्येष्ठ के या हिना रौद छलै, ओहिठाम बैसलै, नाग आबि कऽ डसलनि, ओहिठाम ओ मरि जाथिन। एवं प्रकारे छओटा मरि गेलनि। सातम जे रहै बहुत बुद्धिमान छलै, ओ जे छै से मायसँ पितासँ जिद केलखिन जे हम कने घूमऽके लेल जायब कतहु। माय देखलखिन जे छओटा पुत्र मरि गेल, एकैटा अछि, प्रिय छलनि, नहि जा देबऽ चाहलखिन, लेकिन जहन जादे जिद केलखिन छोड़ि देलखिन। ओ ब्राह्मणके बच्चा काँखमे छत्ता लऽ लेलनि आओर जूता हाथमे लेलनि आओर विदा भऽ गेला। जतऽ पानि देखथिन तऽ जूता पहिर लेथि, पानिसँ बाहर जाय जूता हाथमे लऽ लेथि, जतऽ गाछ लग विश्राम करथि तऽ छत्ता तानि लेथि आओर रौदमे ओहिना चलथि। एवं प्रकारे जहन जाइ छलै तऽ एकटा सरोवरमे कन्या सब, बच्चा सब, लड़की सब नहाइ छलै। ओ जे दृश्य देखलकै तऽ हँसऽ लगलै जे ई गाछ ओहिना ई रौदमे एलथि आओर पानि ई गाछ लगमे आबि कऽ छत्ता तानि लेलनि। तऽ ओहिमे एकटा धोबिनके बेटी छलै जो कहल ओ बहुत बुद्धिमान छलै। ओ कहलकै जे बहुत बुद्धिमान छथि, किया तऽ बाहरमे तऽ देखै छथिन जे किछु नहि, गाछ लगमे चिड़ै चुनमुन वास करै छै, देह पर चटकऽ देतनि, खराब भऽ जेतै कपड़ा, कतऽ खिंचता, ताहि लऽ कऽ छत्ता तानि लेलनि। सरोवरमे जहन ओ जाय लगलखिन तऽ जूता पहिर लेलकै आओर ओ हँसऽ लगलै खूब। जहन हँसऽ लगलै तऽ फेर वएह ओ बचिया जे छलै से कहलकै जे नहि, एना एना एहिमे तऽ पानिके अन्दरमे किछु नहि देखै छथिन, किछु गड़ि जेतनि या किछु काटि लेतै कोनो जीव जन्तु, तैँ जूता पहिरलनि। फेर बाहर जाकऽ हाथमे लेलनि। ब्राह्मणके बच्चाके बड़ा ओहि लड़की जे बचलै ओ धोबिनके बेटी बड़ा बुद्धिमान बुझलखिन। अन्तमे ओकर पछोड़ पकड़ि कऽ ओकरा आङ्गनमे चलि गेलथि आओर ओ धोबिनके कहलखिन जे अहाँके जे बेटी अछि तकरा सङ्गे हमरा विवाह कऽ दिअ। ओ जातिके धोबिन छलै, ओ सोचलकै जे हम कोना ब्राह्मणके बेटासँ विवाह करब। दुनू गोटामे बात चललनि। जहन जिद्द कऽ देलखिन जे नहि करब तऽ हम नहि जायब। अन्तमे ओ धोबिन विवाह कऽ देलखिन। पाँचम दिनमे विदा कऽ देलखिन ओ। तो जहन लड़की जाय लगलै तऽ जे प्रचलित छै कथामे, सातटा बर जे छै से उड़ीदक बना कऽ अपन सङ्गमे धऽ लेलकै, एकटा बोरसी लऽ लेलकै, विदा भेलै। आओर पूजाके ओरियानके जे छलै वट सावित्रीके बेन औकरी फल फल फूल इत्यादि सब लऽ कऽ विदा भेलथि जे कहूँ रास्तामे पड़ि जायत। संजोगसँ ओही गाछ लगमे जहन पहुँचलै तऽ देखलखिन जे अहिना खूब गाँव घरके जतेक कन्या सब छलै, नवविवाहितसँ लऽ कऽ आओर विवाहित सब ओहिठाम पूजा करै छलै, ओहो ओहिठाम बैस कऽ पूजा करऽ लगलै नाग देवताके, सावित्रीके, सबके। संजोगसँ ई ब्राह्मणके लड़काके नींद आबऽ लगलै, ताबेमे नाग निकलि कऽ डस डसऽ लेल आबऽ लगलै। बस ओ जे धोबिनके बेटी छलै ब्राह्मणके कन्या, ओ ढाकन तरमे झाँपि कऽ आ जाँघ तरमे जाँति लेलथि। जहन ओ नागिन नहि देखलकै नागके तहन ओ एलै, ओ कहलकै जे हमरा बरके छोड़ि दिअ। तो <clears throat> ब्राह्मणके कन्या कहलखिन जे अहाँके हम बरके तऽ छोड़ि देब, लेकिन हमर जते मर अइ से दऽ दिअ। दुनू गोटामे बातचीत भेलनि। अन्तमे नागिन विवश भऽ कऽ ओ छओ जे पुत्र मरल छलै ब्राह्मणके पहिलका, सबके वापस कऽ देलखिन। तहन ई नागके छोड़ि देलखिन। ओ छओ ब्राह्मणके बच्चा जीवित भऽ गेलै आओर सब गोटे सातो भाइ एके बेर कन्याके लऽ कऽ एलै तऽ घर पर ब्राह्मण सबके देख कऽ गाँवमे सबके खुशी भऽ गेलै। ओहि दिनसँ लोक ई वट सावित्री पाबनि करऽ लागल। एकटा ई कथा छै, एकटा तऽ सावित्री आओर सत्यवान वाला कथा छै जे जमराज
आ, या या कुछ संक्षेप में कहियो।
ओ जे जो ओकर आयु कम दिनके छलै सत्यवानके। जहन विवाह भेलै ताहि दिनसँ पाँचे दिन बाँकी छलै। संजोगसँ बहुत कथा तऽ बहुत बड़का छै, शॉर्टमे कहि दै छी। तहन ओ विवाह जे भऽ गेलै तकरा बाद जे छै से ओकर यमराज जहन प्राण लेबऽ लेल एलखिन तऽ जहन कहलखिन तऽ ओ सावित्री कहलखिन जे हमरा तऽ विवाहे एखन भेला, तऽ ने हमरा किछु ने किछु सहारा लेल तऽ चाही। तो जम यमराज कहलखिन जाउ अहाँके पुत्र हैत। तऽ जहन ओ जाय लगलखिन लऽ कऽ कहलखिन पुत्र हैत कोना हमरा, जहन अहाँ स्वामिएके लऽ जा रहल छी तऽ हमरा पुत्र हैत कोना। अन्तमे विवश भऽ कऽ खुशी भऽ कऽ वरदान दऽ देलखिन और सत्यवानके वापस कऽ देलखिन। आनन्द सहित फेर समय बिताबऽ लगलथि।
निश्चित ही आ, कहा जाए तो पति अपने पति की रक्षा को लेकर के, आ, संतान की रक्षा को लेकर के, सुरक्षा को लेकर के यह जो मान्यता है आपने दोनों कथाओं में सुना कि एक महिला आ, नारी शक्ति के रूप होती है और अपने पति के लिए यह सारे जो व्रत है वो रखती है। तो हम आपसे जानना चाहेंगे जो महिलाएं आजकल जो व्रत कर रही है तो उन महिलाओं के लिए क्या कुछ मैसेज होगा आपकी तरफ से?
हमरा तरफसँ इएह मैसेज रहत जे हमर जे सत्य सनातन धर्म आबि रहल अछि और जे हमर पूर्वज लोकनि केलनि ओही ढङ्गसँ और अहूसँ विस्तार रूपेण करी, हमसब अपन धर्मके रक्षा करी और जतेक स्त्रीगण छथि जँ एहि प्रकारसँ करती तऽ अवश्य ओ सौभाग्यवती रहती और मनोवांछित फल हुनका प्राप्त हेतनि।
निश्चित ही इनका ये मैसेज आप तमाम महिलाओं के लिए, तमाम जो नारी शक्ति है और जो अपने पति पुत्र के लिए जो व्रतें रखती हैं, आप निश्चित ही आपने सुना इन्होंने जो कथा है और इसकी जो विधान है इन्होंने बताया। महिलाएं अपने पति को बचाने के लिए यमराज से भी जाकर के लड़ लेती है और पति की लंबी आयु के लिए महिलाएं अपने संतान के लिए नारी शक्ति का जो रूप है वो नारी शक्ति भी बनती है। माँ का रूप होता है, पत्नी की रूप होती है और बहुत सारे बहन का रूप होता है। हर रूप में ये महिलाएं अपने आप को सशक्त होती है और जब अपने आप पे आ जाए तो यमराज को भी उनके आगे झुकना पड़ता है। तो आइए, हमने Saharghat में आ, कुछ महिलाएं थी, उस महिलाओं से हमने इस पर्व को लेकर के जानने की कोशिश किया। तो आइए सुनते हैं वो महिलाएं जो व्रती हैं क्या कुछ कह रही है। अभी हम Saharghat में हैं और हमारे साथ मौजूद है यहाँ पर महिलाएं जो वट सावित्री का पूजा कर रही है। अभी बरगद पेड़ के नीचे पूजा अर्चना करके यहाँ आइए, हम इनसे कुछ जानने की कोशिश करेंगे। यह जो पूजा होता है क्या मान्यता है इसकी, क्यों करते हैं पूजा?
बहुत अच्छा लगता है ये पूजा करके हम लोग को।
हम्म
परंपरा चल रहा है,
परंपरा चल रहा है, उस परंपरा को पति के लंबी आयु के
पति के लंबी आयु के लिए हम लोग करते हैं ये पर्व।
आप बताइए क्या कि, कितनी मान्यता है इसका?
अरे बोलो बहुत मान्यता है।
काफी दिनों से ये मतलब पूजा होती आ रही है, ठीक है, पति के लिए सब करते हैं,
हम्म
हम्म।
इसीलिए हम लोग भी कर रहे हैं। जो हमारे पहले जो कर रहे थे बुजुर्ग लोग, वो हम भी उसको फॉलो कर रहे हैं, वही कर रहे हैं।
उस लोग को हम फॉलो कर रहे हैं।
निश्चित ही जो लोग जो परंपराएं हैं जो सदियों से चली आ रही है पति के लंबी आयु के लिए, संतान प्राप्ति के लिए, ये महिलाएं बताएं जो किस तरह से यहाँ पर क्या कुछ विधान है इस पूजा का, कैसे कर, क्या कुछ विधान है, किस तरह से पूजा करते हैं?
इसमें <laughs>
बहुत अच्छा से पूजा करते हैं, फल फूल रहता है, रोली रहता है, बहुत रहता है सामान, पूजा सामग्री।
सारे सारे फल उल रहते हैं। इसके बाद मौलिक धागा रहता है, वट सावित्री का पूजा होता है आज के
वट सावित्री को पूजा करते हैं, वट सावित्री पूजा
जल देते हैं,
दिन में,
हाँ,
हम्म और ये जो धागा लेके जो घूमते हैं इसकी क्या मान्यता है?
जल चढ़ाया जाता है, जो विधि होता है उस हिसाब से होता है।
पांच फेरा लगाते हैं।
हम्म
इसकी मान्यता बहुत अच्छा है, सब लोग करते हैं, इसीलिए हम लोग भी करते हैं।
इसलिए हम लोग भी करके करते आ रहे हैं।
यहाँ कथा भी सुनते हैं।
हाँ जी, कथा भी सुनते हैं।
आपने सुना ये महिलाएं किस तरह से अपने पति के दीर्घायु के लिए, लंबे उम्र के लिए जो ये बरगद के नीचे जो वट सावित्री पर्व है, इनका पूजा अर्चना करती हैं। आपने सुना जो वट सावित्री पूजा को लेकर के महिलाएं अपने पति के लंबी आयु के लिए किस तरह से व्रत करती है, बरगद पेड़ के नीचे जाकर के जो विधि विधान होता है, धागा से पांच फेरा लेना और विभिन्न प्रकार के पकवान, फल सबको लेकर के पूजा अर्चनाएं करते। तो आपने पंडित सुबोध मिश्र और महिलाओं से आपने समझ समझने की कोशिश भी किया होगा कि किस तरह से इसके जो पूरे विधि विधान है और इसकी कथा है। तो निश्चित ही आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो हमारे Madhubani news को यूट्यूब पे अगर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। बहुत बहुत धन्यवाद।
आप हमारे Madhubani news को फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब से देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।